Good morning student, Saint Angels की ऑनलाइन क्लास में आज हम HINDI VYAKARAN में फर्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे। फर्स्ट चैप्टर में हम पढ़ रहे थे कि भाषा किसे कहते हैं। हमने आपको बताया था कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, वह अपने विचारों को दूसरों के सामने बोलकर या लिखकर व्यक्त करता है और दूसरे व्यक्ति भी उस विचारों को सुनकर या पढ़कर समझते हैं। तो इस प्रकार विचारों और भावों का आदान प्रदान ही भाषा कहलाती है। और आज हम पढ़ेंगे लिपि किसे कहते हैं। आज हम क्या पढ़ेंगे? लिपि किसे कहते हैं। देखिए, प्रत्येक भाषा के लिखने का ढंग अलग-अलग होता है। मतलब प्रत्येक भाषा को लिखने का अपना अपना एक एक तरीका होता है। प्रत्येक भाषा के कुछ निश्चित ध्वनि चिन्ह होते हैं। प्रत्येक भाषा के निश्चित कुछ ध्वनि चिन्ह होते हैं। इन्हीं ध्वनि चिन्हों को ही उस भाषा की लिपि कहते हैं। अतः हम लिपि को निम्नलिखित रूप में परिभाषित भी कर सकते हैं। और देखिए, दूसरे शब्दों में लिपि किसे कहते हैं? लिखने के ढंग को, लिखने के तरीके को लिपि कहते हैं। हिंदी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी गई है। किसमें लिखी लिखी गई है? देवनागरी में। देखिए, कुछ भाषाएं हैं यहाँ पर जिनकी लिपि बताई गई हैं। हिंदी देवनागरी में लिखी गई है, गुजराती भी देवनागरी में लिखी गई है, अंग्रेजी की लिपि है रोमन, पंजाबी की लिपि है गुरुमुखी, बंगाली की बंगला, संस्कृत की देवनागरी, नेपाली की भी देवनागरी है, जर्मन की है रोमन, उर्दू की फारसी और मराठी की देवनागरी। तो कुछ लिपियां हैं जिनकी भाषा के माध्यम से हमने लिपि भी आपको बताई है। अब हमने आपको यहाँ बताया लिपि किसे कहते हैं। लिखने के ढंग को लिपि कहते हैं। हिंदी भाषा देवनागरी में लिपि में लिखी गई है। कौन सी लिपि में लिखी गई है हिंदी भाषा? देवनागरी लिपि में। अब आता है आपका व्याकरण। व्याकरण किसे कहते हैं? देखिए, सबसे पहले हम ये जानेंगे कि व्याकरण क्या चीज़ है। व्याकरण वह नियम है, भाषा का वह नियम है। भाषा के नियमों का ज्ञान हमें व्याकरण के माध्यम से मिलता है। किससे प्राप्त होता है हमें? व्याकरण के माध्यम से होता है। व्याकरण के द्वारा हम भाषा को शुद्ध रूप से बोलना, लिखना व पढ़ना सीखते हैं। किससे सीखते हैं हम? व्याकरण के माध्यम से ही या व्याकरण के द्वारा हम भाषा को शुद्ध रूप से बोलना, लिखना व पढ़ना सीखते हैं। अतः हम व्याकरण की परिभाषा कुछ और शब्दों में भी देखिए, दूसरे शब्दों में भी हम देख सकते हैं, व्याकरण वह शास्त्र है जो किसी भाषा को शुद्ध रूप से पढ़ना, लिखना और बोलना सिखाता है। व्याकरण के निम्नलिखित तीन विभाग हैं। व्याकरण को तीन भागों में विभाजित किया गया है। देखिए कौन कौन से हैं। नंबर एक आता है वर्ण विचार। नंबर एक आता है वर्ण विचार। इस विभाग के अंतर्गत वर्ण, वर्णमाला, वर्ण के भेद एवं उनके उच्चारण आदि का अध्ययन किया जाता है। सबसे पहले आता है हमारा वर्ण विचार, जिसे हम वर्णमाला भी कहते हैं। इस विभाग के अंतर्गत वर्ण, वर्णमाला, वर्ण के भेद एवं उनके उच्चारण आदि का अध्ययन किया जाता है, जिसमें क, ख, ग, घ, ण इससे आगे भी वर्ण आते हैं। हमने आपको कुछ वर्ण दिए गए हैं उदाहरण के लिए। देखिए, क, ख, ग से लेकर ज्ञ ज्ञानी तक सारे वर्ण या पूरी वर्णमाला हमारे वर्ण विचार के अंतर्गत आती है। उसके बाद आता है हमारा शब्द विचार। इस विभाग के अंतर्गत शब्दों की उत्पत्ति, रचना, प्रकार तथा प्रयोग आदि का अध्ययन किया जाता है। इस विभाग के अंतर्गत क्या आते हैं? शब्द, उनकी उत्पत्ति, उनकी रचना, उनके प्रकार या उनका किस प्रकार से प्रयोग किया जाता है, इन सब का अध्ययन हम शब्द विचार में करते हैं। जब बहुत सारे वर्ण आपस में मिल जाते हैं और सार्थक अर्थ स्पष्ट करते हैं, जिनसे सार्थक अर्थ की उत्पत्ति होती है, तो वो शब्द कहलाते हैं, जैसे राम या पुस्तक। अगर हम यहाँ पर मतलब आगे पीछे करके इन्हीं वर्णों को एक साथ जोड़कर रख देते हैं तो वो शब्द नहीं बनेंगे। शब्द वही बनते हैं जिनके सही अर्थ होते हैं। शब्द के बाद आता है हमारा वाक्य। वाक्य में देखिए क्या होता है। इस विभाग के अंतर्गत वाक्यों की रचना, उनके भेद, वाक्य विश्लेषण तथा विराम चिन्हों आदि का अध्ययन किया जाता है। जब बहुत सारे शब्द, सार्थक शब्द आपस में मिलकर एक वाक्य की उत्पत्ति करते हैं, तब वह वाक्य विचार कहलाता है। देखिए, राम पुस्तक पढ़ता है। अगर हम ये लिखें कि राम है पुस्तक पढ़ता, तो क्या हमारा वाक्य सही होगा? नहीं। सही शब्दों का एक साथ मिलान करने पर सार्थक वाक्य बनता है, तो वो वाक्य विचार के अंतर्गत आता है। अब हमने यहाँ पर सीखा कि भाषा किसे कहते हैं, लिपि किसे कहते हैं और व्याकरण किसे कहते हैं। अब यहाँ पर हमने आपको अभ्यास के लिए कुछ प्रश्न दिए हैं। पढ़ाए गए या समझाए गए विषय के आधार पर आप इन प्रश्नों के उत्तर लिखेंगे। देखिए एक बार यहाँ पर भाषा के द्वारा, भाषा के द्वारा रिक्त स्थान है आपका एवं भावों का आदान प्रदान होता है। तो अब आपको ये देखना है कि आप ऊपर आपके लिए हेल्प बॉक्स दिया हुआ है आपकी सहायता के लिए, आप उन्हें ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे और रिक्त स्थानों की पूर्ति उनके माध्यम से करेंगे। यहाँ पर कुछ सही सही गलत दिए गए हैं, आप ध्यानपूर्वक सभी वाक्यों को पढ़ेंगे और समझाए गए पाठ के आधार पर इन प्रश्नों का सही उत्तर देंगे, उनके सामने सही या गलत का निशान लगाएंगे।